Surya Grahan 2024। दोस्तों, ये वीडियो लंबा होने वाला है तो लास्ट तक देखना। प्रिय मित्रों, आज हम साल 2024 में होने वाले एक अत्यधिक महत्वपूर्ण खगोलीय घटना के बारे में बात करेंगे जिसे Surya Grahan कहते हैं। यह साल के उन विशेष पलों में से एक है जब धरती, चंद्रमा और सूर्य एक सीधी रेखा में आ जाते हैं, जिससे सूर्य का प्रकाश धरती तक पहुंचने से रुक जाता है। इस वर्ष कुल मिलाकर 5 ग्रहण होने वाले हैं, जिसमें से 3 चंद्र ग्रहण और 2 Surya Grahan होंगे। पहला Surya Grahan 8 अप्रैल 2024 को पहले ही हो चुका है और अब हम साल के दूसरे Surya Grahan की ओर ध्यान देंगे जो 2 अक्टूबर 2024 को लगेगा। इस बार का Surya Grahan विशेष रूप से महत्वपूर्ण और कुछ मामलों में चिंता का विषय माना जा रहा है। इसके प्रभाव के बारे में जानना बेहद जरूरी है, क्योंकि यह ग्रहण केवल वैज्ञानिक दृष्टिकोण से ही नहीं बल्कि धार्मिक और आध्यात्मिक मान्यताओं के आधार पर भी अत्यधिक महत्वपूर्ण माना जाता है। हिंदू धर्म में Surya Grahan को अशुभ और अत्यंत प्रभावी घटना माना गया है और इससे संबंधित कई नियम और अनुशासन का पालन करना आवश्यक होता है। Surya Grahan 2 अक्टूबर को बुधवार के दिन होगा और यह एक पूर्ण Surya Grahan होगा जिसका सूतक काल बहुत पहले से शुरू हो जाएगा। सूतक काल ग्रहण के 12 घंटे पहले से शुरू होता है और यह समय विशेष रूप से सावधानी बरतने का होता है। इस दौरान न केवल धार्मिक गतिविधियों पर रोक लगाई जाती है बल्कि कई अन्य सामान्य क्रियाओं से भी बचने की सलाह दी जाती है। इस बार का सूतक काल 2 अक्टूबर की सुबह नौ बजकर तेरह मिनट से शुरू होगा। इस समय मंदिरों के कपाट बंद कर दिए जाते हैं और किसी भी प्रकार के शुभ कार्यों को करने की अनुमति नहीं होती। इसके साथ ही घरों में पूजा पाठ और अन्य धार्मिक क्रियाएं भी रुक जाती हैं। ग्रहण के दौरान विशेष रूप से गर्भवती महिलाओं के लिए कई सावधानियों का पालन करना जरूरी होता है। उन्हें विशेष रूप से सलाह दी जाती है कि वे ग्रहण के समय किसी भी प्रकार की शारीरिक गतिविधियों से बचें और एक ही स्थान पर बैठी रहें। उनके लिए अत्यधिक सावधानी बरतना जरूरी होता है, क्योंकि माना जाता है कि ग्रहण के नकारात्मक प्रभाव गर्भस्थ शिशु पर भी पड़ सकते हैं। इसलिए गर्भवती महिलाओं को इस समय विशेष रूप से सतर्क रहना चाहिए और किसी भी प्रकार की लापरवाही नहीं करनी चाहिए। अब सवाल यह उठता है कि इस ग्रहण का सही समय क्या होगा और यह कहां-कहां दिखाई देगा। इस बार का Surya Grahan भारत समेत दुनिया के कई हिस्सों में देखा जा सकेगा। यह ग्रहण रात नौ बजकर चौदह मिनट से शुरू होगा और देर रात तीन बजकर एक मिनट समाप्त होगा। यह ग्रहण कुल मिलाकर लगभग छह घंटे और तीन मिनट तक चलेगा और इसका असर बड़े पैमाने पर देखने को मिलेगा। खासतौर पर इस बार आसमान में रिंग ऑफ फायर यानी आग का छल्ला दिखाई देगा, जो Surya Grahan के दौरान एक अद्वितीय दृश्य होगा। ग्रहण के समय कुछ खास नियमों का पालन करना जरूरी है, जिनमें भोजन न करना, और पानी पीने से बचना शामिल है। हालांकि बच्चों, बुजुर्गों और बीमार लोगों को इस दौरान भोजन और पानी पीने की अनुमति दी जाती है। इस दौरान पका हुआ भोजन खाने से भी बचना चाहिए और भोजन में तुलसी के पत्ते डालकर रखा जाना चाहिए ताकि ग्रहण के नकारात्मक प्रभावों से बचा जा सके। ग्रहण के समय कोई भी शुभ कार्य नहीं किया जाता है और इस समय धार्मिक गतिविधियों से भी बचा जाता है। सूर्य ग्रहण के दौरान हमें सूर्य को कभी भी बिना किसी सुरक्षा उपाय के सीधे आंखों से नहीं देखना चाहिए, क्योंकि इससे आंखों को स्थायी नुकसान हो सकता है। इसके साथ ही इस समय का एक और महत्वपूर्ण नियम यह है कि ग्रहण के समय हमें सोना नहीं चाहिए। हिंदू धर्म के अनुसार यह समय शारीरिक और मानसिक रूप से नकारात्मक ऊर्जा से भर जाता है और जो लोग इस समय सोते हैं उन्हें भविष्य में विभिन्न स्वास्थ्य समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए ग्रहण के समय पूरी तरह से जागरूक और सतर्क रहना चाहिए। खासकर जब सूर्य की ऊर्जा अस्थायी रूप से कमजोर हो जाती है तो यह समय ध्यान और साधना करने के लिए सबसे उचित होता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इस समय हनुमान चालीसा का पाठ करना विशेष रूप से लाभकारी माना जाता है और इससे ग्रहण के अशुभ प्रभावों से बचा जा सकता है। इसके अलावा एक और खास बात जो ध्यान देने योग्य है वह यह कि ग्रहण के बाद श्राद्ध तर्पण या पिंडदान करना चाहिए। यह समय पितृ अमावस्या का होगा और वैदिक पंचांग के अनुसार इस दिन पितरों का तर्पण करना अत्यंत महत्वपूर्ण माना जाता है। इसलिए ग्रहण समाप्त होने के बाद धार्मिक क्रियाएं करना शुभ होता है और इससे हमें ग्रहण के अशुभ प्रभावों से भी छुटकारा मिलता है। अंत में यह कहना उचित होगा कि सूर्य ग्रहण केवल एक खगोलीय घटना नहीं है, बल्कि यह हमारी संस्कृति और धर्म में भी गहरे अर्थ रखता है। ग्रहण के दौरान सावधानी पूर्वक नियमों का पालन करके हम न केवल अपने स्वास्थ्य की रक्षा कर सकते हैं, बल्कि धर्म और आस्था के अनुरूप अपने कर्तव्यों का पालन भी कर सकते हैं। इससे ग्रहण के जो असर होते हैं समाप्त हो जाते हैं, क्योंकि हनुमान जी महाराज जी एक ऐसे देवता है, एक ऐसे भगवान कह गए हैं जो कि राहु के प्रभाव को तीव्र रूप से समाप्त करने वाले कहे गए रोगी को किसी भी प्रकार से आपको परेशान नहीं होना है। आपको जो है अवधि ले सकते हैं, भोजन कर सकते हैं, इसमें संदेह नहीं, क्योंकि देखिए जो रोगी रहते हैं इनके लिए कोई नियम निर्धारित नहीं है। अगर नियम से चले गए तो इनकी जान भी जा सकती है। इसलिए आप अवधि के साथ साथ जो तुलसी के पत्ते डाल करके भोजन कर सकते हैं। देखिए अब जो है पहले से घर में अन्न बना करके रखे हैं, ग्रहण काल के बाद में इस प्रकार के अन्न को खाना नहीं चाहिए, बल्कि इस प्रकार के अन्न को विसर्जित कर देना चाहिए। लेकिन अगर आप जो सूतक काल के बाद खाना बनाना चाहते हैं, खाना खाना चाहते हैं, तो जो अन्न पका करके रखे हैं तो उसमें तुलसी के पत्ते डाल करके, गंगा जल डाल करके खा सकते हैं। लेकिन ग्रहण के बाद में अगर आपने अन्न पका करके रखा है तो उस प्रकार के अन्न को नहीं खाना चाहिए। इस प्रकार के अन्न हमारे लिए बर्बाद के कारण लेकर के आते हैं, हमारे जीवन में तबाही लेकर के आते हैं। तो एक काम जरूर करना, इस प्रकार के अन्न को आपको जल में विसर्जित कर देना चाहिए, बहा देना चाहिए। जिन लोगों को विशेष तौर पर तंत्र साधना करनी होती है उनके लिए बहुत ही सुंदर अवसर होता है। ऐसे लोगों को गुरु के द्वारा दिए हुए मंत्रों के जाप जरूर करना चाहिए। देखिए, ध्यान से सुनना Surya Grahan को, जो भगवान ने Surya Grahan के समय में सूर्य पूजा ही करना चाहिए। आप एक काम जरूर करना, Surya Grahan के समय में जैसे कि महामृत्युंजय मंत्र है, अगर आप इस मंत्र का जाप करते हैं तो आपका महामृत्युंजय मंत्र सिद्ध हो जाते हैं, या फिर राम मंत्र का जाप कर सकते हैं। बहुत से लोग भगवान शिव जी के मंत्र का जाप करते हैं, भगवान शिव जी के मंत्र का जाप कर सकते, नवार्ण मंत्र का जाप कर सकते हैं। यह जो भी आपसे मंत्र, जो भी देवी देवता पर आप विश्वास रखते हैं, उनके मंत्र को जपना ऐसा माना जाता है। ग्रहण के समय में जो भी मंत्र जपा जाता है उसका पूर्ण रूप से प्रभाव जिस भी देवी देवता को साध्य मानकर जप रहे हैं उन तक आपकी ऊर्जा का प्रभाव तत्काल पहुंचता है। फिर वह आपकी मनोकामना को पूर्ण करते हैं, आप ही के शरीर में ऊर्जा को बढ़ाते हैं। ऐसा माना जाता है ग्रहण के समय में केवल एक बार कोई मंत्र को जप ले, उनके प्रभाव एक हजार गुना ज्यादा बढ़ जाते। बहुत से लोग बोलते हैं ना, सवा लाख के बाद मंत्र सिद्ध होते हैं, तो ग्रहण के समय में केवल आप पंद्रह सौ बार इस मंत्र को जप कर लेते तो वह मंत्र सिद्ध हो जाते हैं, जिससे सवा लाख जपना होता। समय में जो मंत्र को सिद्ध करना चाहते हो वह मंत्र को जप सकते हैं। बहुत ही ज्यादा इसका आश्चर्य के रूप से आपको लाभ मिलेंगे। खासकर ग्रहण के समय में ओम नमः शिवाय हिम या फिर माता रानी के जो बीज मंत्र कह गए हैं उस बीज मंत्र का जाप कर सकते हैं। महालक्ष्मी को प्रसन्न करना चाहते तो महालक्ष्मी की बीज मंत्र का जाप कर सकते हैं। मैं कई बार वीडियो में बता चुका हूं कि इस मंत्र को जपने से धन लाभ मिलता है। आप सभी को मेरा प्रणाम। आज मैं आपको कुछ महत्वपूर्ण जानकारी देने जा रहा हूं जो आपके जीवन में सकारात्मक बदलाव ला सकती है। चाहे आप किसी भी मंत्र का जाप करें, यदि वह आपके हृदय में बसता है और आप उसे पूरी निष्ठा के साथ करते हैं तो आपको निश्चित रूप से अप्रत्याशित लाभ होंगे। ऐसा माना जाता है कि यदि आप हनुमान चालीसा या बजरंग बाण का पाठ करते हैं तो आपके आसपास की नकारात्मक ऊर्जा, भूत प्रेत और बुरी शक्तियां 25 से 30 फीट दूर भाग जाती हैं। इसका कारण यह है कि हनुमान जी की उपासना से आपके शरीर में इतनी शक्ति उत्पन्न हो जाती है कि कोई भी बुरी आत्मा आपके पास आने की हिम्मत नहीं कर पाती। यदि कोई ऐसी आत्मा पास आने की कोशिश भी करती है तो वह तुरंत नष्ट हो जाती है। ग्रहण के समय में हनुमान जी के बीज मंत्र का जाप, हनुमान चालीसा का पाठ और बजरंग बाण का जाप करने से आपके भीतर भगवान हनुमान का आशीर्वाद और शक्ति समाहित हो जाती है। इस समय में तंत्र विद्या करने का भी विशेष महत्व होता है, क्योंकि ग्रहण काल में तंत्र विद्या के अभ्यास के लिए इसे सबसे उत्तम समय माना जाता है। अब आपको यह जानने की आवश्यकता है कि ग्रहण काल के दौरान क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। ग्रहण काल के समय कुछ विशेष सावधानियां बरतनी होती हैं और मैं आपको इसके बारे में विस्तार से बता रहा हूं। ग्रहण के समय एक बात का विशेष ध्यान रखें, वह यह है कि इस दौरान कभी भी बाहर नहीं घूमना चाहिए। कई लोग यह सोचते हैं कि ग्रहण काल में घूमने से क्या हो सकता है, परंतु शास्त्रों में इसे बहुत ही खतरनाक बताया गया है।
माना जाता है कि इस समय पाताल लोक से आने वाली नकारात्मक शक्तियां पृथ्वी पर आ जाती हैं। ये शक्तियां जो पाताल लोक में निवास करती हैं, जैसे चामुंडी, निशाचर और अन्य काली शक्तियां, इस दौरान पृथ्वी लोक पर भ्रमण करने लगती हैं। यदि आप गलती से ग्रहण के समय बाहर घूमते हैं और ये शक्तियां आपको देख लें तो वे आपके शरीर में प्रवेश कर सकती हैं और आपकी बुद्धि और मन को अपने वश में कर सकती हैं। इसके बाद आप अपनी मर्जी से नहीं बल्कि उनकी इच्छा के अनुसार काम करेंगे और यह आपकी जीवन को बर्बाद करने का कारण बन सकता है। नकारात्मक शक्तियां आपको गंभीर बीमारियों का शिकार बना सकती हैं और आपके जीवन में अनचाही घटनाओं को जन्म दे सकती हैं। ऐसी शक्तियां आपके शरीर को इस हद तक प्रभावित कर सकती हैं कि आप शारीरिक रूप से कमजोर हो जाते हैं या आपका शरीर काम करना बंद कर देता है। इसलिए ग्रहण काल के समय घर से बाहर न निकलना अत्यंत महत्वपूर्ण है। इस समय तंत्र क्रिया भी बहुत की जाती है, इसलिए ग्रहण काल में बाहर घूमने से बचना चाहिए। ग्रहण के समय अंधकार का प्रभाव बढ़ जाता है और चूंकि सूर्यदेव इस दौरान अपनी रोशनी खो देते हैं जो संसार को ऊर्जा प्रदान करती है, इसलिए काली शक्तियां अधिक सक्रिय हो जाती हैं। प्रकाश के अभाव में ये शक्तियां और भी शक्तिशाली हो जाती हैं। इस समय हनुमान जी का ध्यान करना सबसे ज्यादा फायदेमंद माना जाता है, इसलिए जितना हो सके हनुमान चालीसा, सुंदरकांड, बजरंग बाण और हनुमान जी के अन्य मंत्रों का जाप करना चाहिए। ऐसा माना जाता है कि जिस घर में ग्रहण के समय इन मंत्रों का पाठ होता है वहां नकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव नहीं पड़ता। ग्रहण के समय घर की रक्षा के लिए आप गोबर या गोमूत्र से टीके लगाकर घर की चारों दीवारों पर चिन्ह बना सकते हैं। यह न केवल आपके घर को नकारात्मक शक्तियों से बचाने का काम करेगा, बल्कि आपके घर के वास्तु को भी संतुलित रखेगा। ग्रहण के समय वास्तु दोष बढ़ जाते हैं जो परिवार के सदस्यों को बीमार कर सकते हैं या घर में दरिद्रता और बर्बादी का कारण बन सकते हैं। इसीलिए यह छोटी-छोटी जानकारी आपके जीवन को सुरक्षित रखने में मददगार साबित हो सकती है। यदि आप ग्रहण के प्रभाव से बचना चाहते हैं तो गायत्री मंत्र का जाप करें। यह मंत्र आपको ग्रहण के नकारात्मक प्रभावों से बचाएगा और आपके जीवन में शांति और सुरक्षा लाएगा। यह सूर्य ग्रहण कन्या राशि में होने जा रहा है, जहां पहले से ही केतु का प्रभाव है। सूर्य और केतु की युति के कारण इस समय विशेष ध्यान रखने की आवश्यकता है। खासकर मीन राशि के लोगों को उन्हें हनुमान चालीसा, बजरंग बाण और अन्य हनुमान मंत्रों का जाप करना चाहिए ताकि ग्रहण का कोई दुष्प्रभाव उन पर न पड़े। यह सूर्य ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा, लेकिन यह ब्राजील, आर्कटिक, चिली, फिजी और अन्य स्थानों पर देखा जा सकेगा। चूंकि भारत में यह ग्रहण रात के समय हो रहा है, इसलिए यहां इसका सूतक काल मान्य नहीं होगा। फिर भी ज्योतिष शास्त्र के अनुसार ग्रहण से जुड़े नियमों का पालन करना चाहिए। गर्भवती स्त्रियों के लिए भी यह समय विशेष रूप से संवेदनशील होता है। उन्हें ग्रहण काल में बाहर जाने से बचना चाहिए और कुछ विशेष नियमों का पालन करना चाहिए। सूर्य की अनुपस्थिति कई नकारात्मक प्रभावों को जन्म देती है, इसलिए गर्भवती महिलाओं को अधिक सावधानी बरतनी चाहिए। हालांकि उन्हें यह भी समझना चाहिए कि प्रकृति में होने वाले परिवर्तन सामान्य हैं और ब्रह्मांड में कोई भी शक्ति ऐसी नहीं है जो उनका बुरा चाहती हो। इसलिए गर्भवती महिलाओं को बेवजह डरने की जरूरत नहीं है। बस कुछ नियमों का पालन करें और सकारात्मक सोच बनाए रखें। इस प्रकार ग्रहण काल के दौरान उचित सावधानी और सही मंत्र जाप के साथ आप नकारात्मक शक्तियों के प्रभाव से बचे रह सकते हैं। ग्रहण भारत में नजर नहीं आने वाला, लेकिन ग्रहण के दौरान हमें सतर्कता और सावधानी बरतनी चाहिए, ऐसा लिखा हुआ है, ऐसा ज्योतिषाचार्य बताते हैं। इसीलिए सावधानी तो रखनी ही पड़ेगी। अगर आप एक गर्भवती महिला हैं तो आप जरूर ध्यान दीजिएगा कि ग्रहण के दिन नियम का पालन अवश्य करिए। आज का वीडियो सभी मां के लिए है जो भारतीय मान्यताओं के अनुसार ग्रहण के नियम जानना चाहती है। आज बहुत सी गर्भवती माताएं विभिन्न देशों से हमारा वीडियो देख रही हैं, तो समय का कोई भी कंफ्यूजन क्रिएट किए बिना मैं आपको बताऊं कि आप अपने देश के अनुसार जो भी ग्रहण का समय हो उसके पहले आप नहा लीजिए। नहाने के बाद काले कलर के अलावा कोई भी कलर के कपड़े पहन सकती है। अधिकतर जगह ग्रहण के कपड़ों को दान करने का विधान बताया जाता है, इसीलिए आपका विचार करके ही कपड़े पहने। उसके बाद समय आप घर से बाहर ना निकले। कमरे के पर्दे अच्छे से लगा ले ताकि चंद्रमा की रोशनी आपकी कमरे के अंदर प्रवेश ना कर पाए। अगर बहुत जरूरी है आपको बाहर जाना है तो तुलसी या चंदन का लेप आप अपने गर्भ पर लगाकर बाहर जा सकती है। सुरक्षा की दृष्टि से एक गिला नारियल अपने पास रखें। गर्भिणी कई बार पूछती है कि शौचालय जा सकती है या नहीं, तो हाँ, बिल्कुल जाना चाहिए। प्राकृतिक बेगू को रोकना आपके शरीर और संतान के शरीर के लिए बिल्कुल भी सही नहीं है। मुझे लगता है कभी पूर्व में यह नियम बनाए गए होंगे जब घर में टॉयलेट नहीं होते थे, पर आज ऐसी कोई भी नियम का पालन करना उचित नहीं है। अगर आपके देश में ग्रहण दिख रहा है तो अब ग्रहण के समय से पूर्व दूध, दही, फल, सब्जी सभी में दाग या तुलसी के पत्ते डालने आप तुरंत पकाकर कुछ भी खा सकते हैं। ड्राई फ्रूट्स, दूध या दही सकते हैं, पानी पी सकते हैं। सुरक्षा के लिए पानी में कुछ तुलसी के पत्ते पहले से डाल लें। देखिए, गर्भावस्था में गर्भिणी को ज्यादा तुलसी खाने के लिए मना किया जाता है, इसलिए पानी से तुलसी के पत्ते हटा हटाकर पानी पीजिए। फिर कई महिलाएं मुझसे सवाल करती हैं कि किस पात्र में पानी को रखें, तो सबसे बेहतर मिट्टी का पात्र बताया जाता है, क्योंकि अन्य धातु में ग्रहण के समय की हानिकारक तत्वों को अपनी ओर खींचती है, इसलिए मिट्टी का पात्र सर्वश्रेष्ठ है। इस समय जितना संभव हो भगवान का स्मरण करें, अपनी संतान के शुभ भविष्य के लिए प्रार्थना करें। देखिए, ग्रहण के कुछ हानिकारक प्रभाव है तो इसके कुछ सकारात्मक प्रभाव भी होते हैं। जैसे इस समय की गई प्रार्थना, इस समय किए गए जाप अति शीघ्र फलदायी होते हैं, तो आप इसका जरूर ध्यान रखें। फिर ग्रहण के बाद आप नहा लें। नहाने के लिए सबसे बेहतर समुंदर का पानी बताया जाता है, तो आप घर पर ही अपने नहाने के पानी में नमक डालकर नहा सकती हैं, जिससे ग्रहण की सभी हानिकारक प्रभाव आपसे दूर रहेंगे। गीला नारियल जो अपने पास रखा था उसे आसपास कोई तालाब, सरोवर, नदी में नहाने के लिए भेज दें। साथ ही आपको ग्रहण पूर्ण होने पर कोई चांदी की वस्तु या सफेद वस्तुओं का दान भी अवश्य करना चाहिए। यही कुछ ग्रहण की जरूरी नियम बताए जाते हैं जो सुरक्षा की दृष्टि से घर भी नहीं अपना सकती है। वैसे अगर आप ना भी अपनाएं तो भी आप चिंतित ना हो, क्योंकि ब्रह्मांड में कोई ऐसी शक्ति नहीं है जो आपका बुरा चाहती है। ऊपर बताए गए नियमों को अपनाने से सिर्फ उसका सकारात्मक लाभ ही मिलता है। भारत में ग्रहण और सूतक से जुड़े नियम मान्य नहीं होंगे तो भारतीय महिलाएं निश्चिंत रह सकती हैं, लेकिन सावधानी जरूर बरतनी है। ज्यादा से ज्यादा सुरक्षा की दृष्टि से उस दिन ज्यादा बाहर ना जाएं और जितना हो सके ग्रहण के समय मंत्र उच्चारण करें। ऊपर बताए गए देशों में ग्रहण के नियम मान्य होंगे। अमावस्या पर साल का सबसे बड़ा सूर्य ग्रहण लगने जा रहा है और इसके दूसरे दिन शारदीय नवरात्रि प्रारंभ है, अर्थात नवरात्रि प्रारंभ हो जाएगा। पंचांग कहते हैं कि ग्रहण के कुप्रभाव देश और दुनिया पर तथा राशियों पर अवश्य पड़ते हैं। और दोस्तों, यह जो सूर्य ग्रहण है, हालांकि यह भारतवर्ष में दिखाई नहीं देंगे, लेकिन इनके कुप्रभाव और अच्छे प्रभाव हमारे बारह राशियों पर अवश्य पड़ेंगे। तो चलिए जानते हैं कौन सी हैं वो राशियां। पहली जो राशि है वह कन्या राशि है। कन्या राशि के लोगों के ऊपर दौरान फालतू खर्चे इनके ऊपर बढ़ेंगे, तो आपको फालतू खर्चे से बचना है निवेश को लेकर कि यदि कोई मन में विचार बना रहे हैं कि अब मैं शेयर मार्केट में लगा दूं या सोना खरीद करके रख लूं या फिर किसी भी प्रकार का निवेश करना चाहते, तो थोड़ा सा रुक करके निवेश करें। इस दौरान आपको नुकसान हो सकता है। जल्दबाजी में आपको कोई फैसला नहीं उठाना है। जल्दबाजी में बिल्कुल फैसला मत लेना, आर्थिक मुसीबत में आपको डाल सकती है। और, और आप इस मुसीबत से बचना चाहते हैं तो एक काम करना, जो मदार का वृक्ष है, आप ग्रहण के बाद में बुधवार के दिन थोड़ा सा कच्चा दूध मंदार वृक्ष पर चढ़ा देना, तो आप ग्रहण के कुप्रभाव से बच जाएंगे। इस लिस्ट की अगली राशि है तुला राशि में ग्रहण लग रहा है। तुला राशि में सूर्य ग्रहण लगने के साथ ही अन्य पांच ग्रह जैसे कि चंद्र, केतु, सूर्य, बुध और शुक्र का भी इस राशि में गोचर हो रहा है। ऐसे में राशि के जातकों पर मुसीबतों का पहाड़ टूट सकता है। लेकिन एक बात का विशेष ध्यान रखें, ध्यान से सुनिए। सूर्य, बुध और शुक्र आपको काफी अच्छे फल प्रदान करेंगे, क्योंकि यह देवग्रह कहे गए हैं और आपको धन लाभ भी करेंगे। कुछ उपाय से तरीके से आपको धन लाभ प्राप्त होगा, लेकिन हां, आपको मुसीबत बिल्कुल ही आएगी। तो इस दौरान जातक को काफी नुकसान उठाना पड़ सकता। ऐसे में आपको आर्थिक स्थिति का संतुलन बनाए रखना है। स्वास्थ्य पर भी प्रभाव पड़ सकता है, इसीलिए अपने खान पान पर विशेष रूप से ध्यान रखना है। साथ ही वाहन चलाते समय आपको सावधानी बरतनी है। वाहन चलाते समय आपको महामृत्युंजय मंत्र का या हनुमान जी महाराज का ध्यान जरूर करना है। तुला राशि वाले को क्या करना चाहिए? जो तुला राशि के साधक हैं, हनुमान जी की कृपा प्राप्त करने के लिए ऐसे लोग तीन मंगलवार तक हनुमान जी को सिंदूर चढ़ाएं और साथ ही हनुमान चालीसा का पाठ करें। तीन मंगलवार तक यह उपाय करने से राहु के कुप्रभाव से मुक्ति मिलेगी। यह उपाय न केवल राहु के नकारात्मक प्रभाव को कम करेगा, बल्कि आपके जीवन में शांति और समृद्धि लाएगा। अब बात करते हैं वृषभ राशि की। इस सूर्य ग्रहण के दौरान वृषभ राशि के जातकों पर इसका प्रभाव सबसे अधिक देखा जाएगा, विशेष रूप से उनके स्वास्थ्य पर। यदि आपके पास पहले से कोई बीमारी है या स्वास्थ्य से संबंधित कोई समस्या है तो इस समय विशेष रूप से सावधानी बरतनी चाहिए। समय रहते उचित इलाज करना आवश्यक होगा, क्योंकि आपकी सेहत पर इसका गंभीर असर हो सकता है। यदि आप चाहते हैं कि इस ग्रहण का आपके स्वास्थ्य पर नकारात्मक प्रभाव न पड़े तो एक उपाय करना चाहिए। भगवान शंकर के शिवलिंग पर शुद्ध गंगा जल में इत्र मिलाकर चढ़ाएं। इसके लिए आपको शुद्ध गंगा जल लेना होगा और उसमें इत्र मिलाकर भगवान शंकर का अभिषेक करना है। यह उपाय आपकी सेहत को सुरक्षित रखेगा और बीमारियों से बचाव करेगा। अब बात करते हैं मिथुन राशि की। सूर्य ग्रहण के कारण मिथुन राशि के जातकों को इस समय अधिक मेहनत करनी पड़ेगी। हालांकि मेहनत व्यर्थ नहीं जाएगी, लेकिन आपको सफलता प्राप्त करने के लिए संघर्ष करना पड़ सकता है। इस दौरान आय से अधिक खर्च बढ़ने की संभावना है, इसलिए खर्च करने से पहले सोच विचार अवश्य करें। खर्चों को नियंत्रित करने के लिए आपको अपने वित्तीय निर्णय बहुत सोच समझ कर लेने होंगे, नहीं तो अनावश्यक आर्थिक समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। वृश्चिक राशि के जातकों के लिए यह समय विशेष रूप से चुनौतीपूर्ण रहेगा। आर्थिक स्थिति कमजोर हो सकती है और आप रुपए पैसों के मामले में खुद को असहज महसूस कर सकते हैं। इस समय आपको निवेश करने से पहले बहुत सावधानी बरतनी होगी। आर्थिक नुकसान से बचने के लिए आपको सोच समझकर निर्णय लेने होंगे और अनावश्यक खर्चों से बचना होगा। अब मकर राशि की बात करें तो इस राशि के जातकों के लिए सूर्य ग्रहण का समय कष्टदायक साबित हो सकता है। मकर राशि वालों को अपने कार्यों में रुकावटें आ सकती हैं और पहले से चले आ रहे कामों पर भी पानी फिर सकता है। यदि कोई बड़ी डील या परियोजना चल रही है तो उसे भी सफल होने में बाधाएं आ सकती हैं। इस समय आपको खास तौर पर अपनी सेहत का ध्यान रखना होगा, क्योंकि पुरानी बीमारियां फिर से लौट सकती हैं। इस समय जल्दबाजी में कोई भी निर्णय न लें, अन्यथा आपके काम बिगड़ सकते हैं। यदि आप इन समस्याओं से बचना चाहते हैं तो ग्रहण काल में विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें। इससे आपको मानसिक शक्ति मिलेगी और आपके कार्यों में सफलता प्राप्त होगी। अब जानते हैं कि किस राशि को इस Surya Grahan से शुभ परिणाम प्राप्त होंगे। ज्योतिष शास्त्र और धर्मशास्त्र के अनुसार इस वर्ष Surya Grahan मेष राशि वालों के लिए बहुत ही शुभ साबित होने वाला है। मेष राशि के जातकों को धन लाभ के योग बन रहे हैं और उन्हें आध्यात्मिक और धार्मिक कार्यों में भाग लेने के अवसर मिलेंगे। नौकरी और व्यापार में तरक्की के साथ साथ जीवन में सुख और समृद्धि का अनुभव होगा। इस समय नया वाहन या मकान खरीदने के भी योग बन रहे हैं, जिससे आपके जीवन में स्थिरता और संतोष आएगा। मिथुन राशि के जातकों के लिए भी यह समय बहुत शुभ साबित होगा। उन्हें किस्मत का पूरा साथ मिलेगा और मेहनत का परिणाम भी उन्हें मिलेगा। वैवाहिक जीवन में सुखद अनुभव होंगे और परिवार के सदस्यों का भरपूर सहयोग प्राप्त होगा। इस समय पद और प्रतिष्ठा में वृद्धि के योग्य हैं, जो आपकी सामाजिक स्थिति को और मजबूत करेगा। कर्क राशि के जातकों के लिए भी यह समय बहुत ही लाभकारी साबित होगा। नौकरी और व्यापार में सफलता मिलेगी और जीवन में धन की प्राप्ति होगी। कार्य क्षेत्र में आपके प्रयासों की सराहना होगी और आपको नए अवसर मिलेंगे। धार्मिक और आध्यात्मिक कार्यों में भाग लेने का अवसर मिलेगा, जिससे आपके मन को शांति और संतोष प्राप्त होगा। वृश्चिक राशि के जातकों को इस समय धन लाभ प्राप्त होगा और उनकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। नौकरी और व्यापार में सफलता मिलेगी और शिक्षा के क्षेत्र से जुड़े लोगों को विशेष लाभ प्राप्त होगा। दाम्पत्य जीवन सुखमय रहेगा और परिवार के सदस्यों का भरपूर सहयोग मिलेगा। आपके जीवन में मान सम्मान और प्रतिष्ठा की वृद्धि होगी, जो आपके आत्मविश्वास को और बढ़ाएगा। अंत में कुंभ राशि के जातकों के लिए यह समय बेहद शुभ रहेगा। Surya Grahan का सकारात्मक प्रभाव उनके जीवन में दिखाई देगा और उन्हें विदेश जाने के योग्य भी बन सकते हैं। इस समय धन में वृद्धि होगी और कार्य क्षेत्र में हर तरह की सफलता प्राप्त होगी। कुंभ राशि के जातक इस समय किसी भी नई परियोजना में निवेश कर सकते हैं, क्योंकि यह उनके लिए लाभकारी साबित होगा।